hello doston मैं हूं जावेद और आप हमारा चैनल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ZCC technical में आपका स्वागत है दोस्तों। मैं आ गया हूं एक डीप फ्रिज के पास, इसमें इसका फ़ैन मोटर को चेंज करना है। तो आप देख सकते हैं ये पूरा डीप फ्रिज में मिसाई मिठाई भरा हुआ है और ये आप देख सकते हैं कूलिंग कॉइल को बाहर से हमारा डीप फ्रिज में कोई मैकेनिक इसमें सेट किया हुआ है दोस्तों। तो इसका फ़ैन मोटर ख़राब हो चुका है, तो हम यहाँ पे आए हैं फ़ैन मोटर को चेंज करने के लिए। तो मैं सोचा हूँ छोटा सा एक वीडियो बना लूँ दोस्तों। और ये हमारे पास ये फ़ैन मोटर है और एक फ़ैन ब्लेड है। ये फ़ैन मोटर हमारा पाँच वाट का है दोस्तों। तो मैं इसको प्रॉपर तरीका से आपको चेंज करके मैं बताऊंगा कि कैसे इसको चेंज करते हैं और कैसे बनाते हैं इसको दोस्तों प्रॉपर तरीका से। तो ये हमारा फ़ैन ब्लेड है। अब ले चलता हूँ मैं आपको आगे की ओर, मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे हम सेट करते हैं। हमारा मैकेनिक आप देख सकते हैं वहाँ पे ये मोटर को खोल रहे हैं, मोटर को खोल रहे हैं। मोटर को रिमूव करने के बाद हम जो दूसरा मोटर लाए हैं उसको हम इसमें सेट करेंगे। छः सात का रिंच हमारा मैकेनिक यहाँ पे दिखा रहे हैं। ये छः सात का रिंच से हम इसको अच्छे तरीके से खोल लेते हैं। जब भी खोलते हैं हम इसको मोटर को बड़ी सावधानी के साथ हम खोलते हैं। और इसमें कंप्रेसर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कंप्रेसर लगा हुआ है वाई एक सौ इकतीस वाई। अब मैं आपको मैं कंप्रेसर के पास ले चलता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि वाई एक सौ इकतीस वाई यहाँ पे देख सकते हैं आप, वोल्टास का वाई एक सौ इकतीस वाई कंप्रेसर लगा हुआ है दोस्तों। तो हमारा मैकेनिक यहाँ पे प्रॉपर तरीका से मोटर को रिमूव कर लिए हैं। तो मैं आपको ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, बहुत ही जल्दी से छोटा मैं वीडियो बनाऊंगा दोस्तों। यहाँ पे मोटर खुल गया है, सात वाट का मोटर लगा हुआ है, फिर भी मेरे पास सात वाट का मोटर नहीं है तो मैं पाँच वाट को इसको लगाऊंगा। तो ये प्रॉपर तरीका से हमारा काम करेगा। ये फ़ैन जो आप देख सकते हैं ये बरकने का कारण से जब वेल्डिंग किया हुआ कोई मैकेनिक तो इसको बरका दिया। ये पूरा प्रॉपर तरीका से जाम है, फ़ैन ख़राब हो चुका है, उसका ब्लेड भी ख़राब है। नया मैं ब्लेड मार्केट से परचेज किया हूँ और लाया हूँ। और ये हमारे पास जो मोटर आप देख रहे हैं ये पुराना मोटर है, ये रिपेयर किया हुआ है। तो कब कस्टमर बताया कि यही लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो कभी भी आप काम करें, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ब्लेड कसा गया हुआ है दोस्तों। तो मैं अब इसको अंदर की ओर ले चलूँगा, जहाँ पे कंप्रेसर है उसके बगल में एक जगह दिया रहता है जहाँ पे हम मोटर को कसते हैं दोस्तों। अब मैं प्रॉपर तरीक़ा से मोटर के अंदर की ओर हमारा मैकेनिक डाल दिए हैं और उसको नट एक होता है, नट को हम कस देते हैं। और उसके बाद मैं क्या प्रोसेस मैं आगे चल के मैं बताता हूँ कसने के बाद दोस्तों। तो फाइनली मैं मेरा मैकेनिक मोटर को कस दिया, यहाँ पे आप देख रहे हैं। और मेरा वायरिंग भी हमारा दो तार का वो लाइन न्यूट्रल का वायरिंग होता है, वो लाइन न्यूट्रल का वायरिंग कंप्लीट है। और जब भी आप टेप मारे, ये जब जहाँ पे हम टेप मारते हैं तो बहुत ही सावधानी से मारे, क्योंकि अगर थोड़ा भी लीक रह गया तो कस्टमर को अगर करंट लग जाएगा तो वो आपको कंप्लेंट कर सकता है। कभी भी काम करे तो बड़ी सतर्क से काम करे। और अगर आपको अगर कोई दिक्कत डी फ्रिज में आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के माध्यम से आप हमें ये मैसेज कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं। अगर कोई भी डी फ्रिज का कंप्लेन आए तो दोस्तों, कोई भी प्रॉब्लम आए तो हमारा इसी तरीक़े से वीडियो आते रहता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हम ऑन कर दिए हैं और आगे की ओर आपको ले चलते हैं, आपको दिखाते हैं ऑन करके। दोस्तों हमारा फैन मोटर चल रहा है। तो आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए दोस्तों मेरा इसी तरीके से वीडियो आते रहता है। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा अच्छा।